नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल करंटपुरी में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपी में जो है फ्री टैबलेट और स्मार्टफोन योजना चल रही है। इस योजना के अंतर्गत दोस्तों सभी मेधावी छात्रों को यहाँ पर टैबलेट या स्मार्टफोन वितरण योजना किया जाएगा, मतलब वितरण यहाँ पर किया जाएगा इसका। और दोस्तों यहाँ पर ये सबको मिलने वाला है जिनकी भी स्टडी कंटिन्यू है। पूरी जानकारी दोस्तों इस वीडियो में आपको देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारा नया आने वाला वीडियो आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों लगातार मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि आईटीआई वालों को मिलेगा या बीटेक वालों को मिलेगा या कोई भी पॉलिटेक्निक कर रहा है उसे मिलेगा, कोई बीएससी कर रहा है, ऐसे लोग कमेंट कर रहे हैं लगातार कि मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा। कोई कहता है कि बीएससी सेकेंड ईयर में है सर, मिलेगा या नहीं मिलेगा। दोस्तों आप लोगों को पूरी जानकारी देने वाले हैं आखिर मिलेगा या नहीं मिलेगा, किस किस को मिलेगा। हालांकि पिछले वीडियो में मैंने बता रखा है कि किस किस को ये मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर अभी हम बताने वाले हैं कि किसे किसे मिलने वाला है। तो दोस्तों और साथ साथ हम ये भी बताने वाले हैं कि कौन से पोर्टल से कौन यहाँ पर आवेदन करेगा। एक आपका सेवा मित्र पोर्टल है, एक आपका you rise portal है, एक कॉलेज वाली लिंक है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे पोर्टल हैं जिनसे ऑनलाइन अप्लाई इनके जो हैं वो किए जा रहे हैं। और दोस्तों हालांकि ये जहाँ मतलब हर जगह से अभी ये नहीं किए जा रहे हैं, जहाँ के कॉलेज हैं तो हर कॉलेज के लिए भी अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हो पाई है। तो दोस्तों हर कॉलेज के मतलब स्टूडेंट हैं वो अभी यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों चलिए फटाफट आपको बता देते हैं। सबसे पहले आपका जो सेवा मित्र पोर्टल है, तो सेवा मित्र पोर्टल से कौन करेगा? तो सेवा मित्र पोर्टल से करेंगे स्किल वर्कर। स्किल वर्कर मतलब कुशल श्रमिक। कुशल श्रमिक जो है वो सेवा मित्र पोर्टल से अपना जो है ऑनलाइन आवेदन करेंगे। और दोस्तों साथ साथ आप सभी को मैं इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ, अगर कोई यहाँ पर अपना जो है स्टडी छोड़ चुका है, जो नहीं पढ़ रहा है, अगर वो भी इस टैबलेट को लेना चाहता है, टैबलेट या स्मार्टफोन को, तो वो भी दोस्तों ले सकता है। और किस तरीके से ले सकता है वो भी मैं आप सभी को इस वीडियो में बता दूंगा पूरा डिटेल के साथ। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं। तो आपका बात आती है you rise portal क्या है। तो you rise portal दोस्तों ये है कि इस पोर्टल के अंतर्गत दोस्तों जो यहाँ पर कॉलेज वाले हैं, कॉलेज में जितना भी आपका डेटा मौजूद होता है, जैसे आपने बीएससी में मान लो एडमिशन लिया, बीएससी में जब आप एडमिशन लेंगे तो एडमिशन का आपने फॉर्म भरा होगा, फॉर्म के साथ साथ दोस्तों ने आपने टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाई होगी, आधार कार्ड लगाया होगा। तो दोस्तों यही सभी जानकारी आपने भेजी होंगी। और जब आपने बीएससी का स्कॉलरशिप ऑनलाइन किया होगा तब दोस्तों आपने यहाँ पर क्या क्या लगाया होगा, तब आपने बहुत सारे डॉक्यूमेंट लगाए होंगे, जैसे आय लगाया होगा, जाति लगाया होगा, निवास लगाया होगा, इसी तरह से बहुत सारे डॉक्यूमेंट लगाए होंगे। तो दोस्तों अब आपका ये हो गया कि आपके जितने भी डॉक्यूमेंट थे वो क्या हुआ, कॉलेज में जो पहुंच गए। जब कॉलेज में पहुंच गए तो अब you rise portal क्या है, you rise portal के अंतर्गत केवल कॉलेज वाले रजिस्ट्रेशन करेंगे। मतलब बहुत से कॉलेज ऐसे हैं, आपका ये जानकारी के लिए बता दें, बहुत से कॉलेज ऐसे हैं जो खुद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, छात्रों को रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं बोल रहे हैं। मतलब हर कॉलेज की एक अलग-अलग लिंक भी तैयार की जा रही है। अगर कोई कॉलेज वाला चाहता है कि मैं अपने आप ये ऑनलाइन आवेदन सबके नहीं करूँगा, जितने भी स्टूडेंट हैं वो अपने आप कराएं, तो वो लोग आपको वहाँ पर एक लिंक भेजेंगे। अगर वो दोस्तों अपने आप करते हैं तो you rise portal से कर देंगे, अगर वो अपने आप कर दें तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इसमें आपको कुछ करने को नहीं होगा। अगर वो आपके पास लिंक भेजते हैं तो दोस्तों वहाँ पर आपको ऑनलाइन अप्लाई अपने आप करना होगा। वहाँ पर दोस्तों आप क्या मांगेगा, जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो दोस्तों वहाँ पर आपकी एक जीमेल आईडी, ईमेल आईडी के साथ साथ दोस्तों वहाँ पर आपका जो है डीओबी मांगेगा, आपका नेम मांगेगा और फादर का नेम मांगेगा, साथ साथ मदर का नेम मांगेगा और दोस्तों साथ साथ आपकी जो आय प्रमाण पत्र हैं, इसके टोटल बारह स्टेप होते हैं। बारह स्टेप में दोस्तों ये कंप्लीट होता है आपका फॉर्म। तो दोस्तों जब आप आवेदन करें तो देख कर करें और बहुत समझ कर करें, एकदम आपको साफ आवेदन करना, उसमें कोई आपको दिक्कत नहीं करनी है जब भी आपको कॉलेज की तरफ से लिंक भेजा जाता है। और दोस्तों सही तो ये रहेगा कि आप अपने कॉलेज से संपर्क कीजिए। जब आप अपने यहाँ पर कॉलेज से संपर्क कर लेंगे तो दोस्तों वहाँ से आपका ये कंफर्म हो जाएगा कि कॉलेज वाले you rise portal से खुद करेंगे या आपके पास एक लिंक भेजेंगे, और इसमें अगर क्या आपको करना होगा इस बात की आपको जानकारी हो जाएगी। अगर आपको यहाँ पर करना होगा तो आप लिंक के थ्रू कर लेंगे, कॉलेज वाले करेंगे तो you rise portal के तहत करेंगे। अगर स्किल वर्कर वगैरह है कोई तो स्किल वर्कर जो हैं वो तो आपका दोस्तों पक्का है कि सेवा मित्र पोर्टल से करेंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो यहाँ पर जिनकी स्टडी अभी नहीं है तो उन्हें मिलेगा या नहीं मिलेगा, जो अभी स्टडी नहीं कर रहे हैं, और अगर मिलेगा तो किस तरह से मिलेगा। तो दोस्तों आपने सुना होगा कि एक है अभ्युदय पोर्टल, तो अभ्युदय पोर्टल पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब अभ्युदय पोर्टल क्या है, तो इस पोर्टल पर दोस्तों वह लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं जो दोस्तों फ्री में कोचिंग करना चाहते हैं, और जो भी फ्री में जैसे नीट, जेई या यूपीएससी या एनडीए किसी की भी तैयारी करना चाहते हैं वो अभ्युदय पोर्टल पर जो है अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं। जब वे वहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो आपका डेटा वहाँ पर पूरा मौजूद हो जाएगा आप उस पोर्टल पर। तो उस पोर्टल पर जो भी दोस्तों वहाँ पर करेगा तो उसे भी मिलने वाला है। अगर आप स्टडी नहीं कर रहे हैं और आप दोस्तों कहीं भी कोचिंग करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आप अभ्युदय पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और दोस्तों वहाँ से आप इस सेवा का लाभ उठा सकते हैं, कोचिंग वाली सेवा का। और प्लस साथ साथ आपको जो टैबलेट या स्मार्टफोन है तो टैबलेट या स्मार्टफोन भी आप लोगों को इस मतलब पोर्टल के अंतर्गत मिल जाएगा।
अब दोस्तों साथ साथ बात कर लेते हैं, आप कैसे पता करेंगे आप कोई मतलब यहाँ पर डिप्लोमा कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, अगर आपकी स्टडी कंटिन्यू है, मैंने पीछे भी बताया अभी आपको, अगर आपकी स्टडी कंटिन्यू है तो आपको कंफर्म है कि मिलेगा। अगर आप पढ़ रहे हैं लगातार, मतलब अगर आप बीए फर्स्ट ईयर में हैं तो भी आपको मिलेगा, सेकेंड ईयर में है तो भी मिलेगा, फाइनल में है तो भी मिलेगा। मतलब यहाँ पर आप स्टडी को ना छोड़ चुके हों, मतलब आपकी जो स्टडी है वो कंटिन्यू हो, जैसे बीए, बीएससी या B pharma, D pharma, B tech, polytechnic, MSc या कुछ भी कर रहे हैं, कोई भी कोर्स कर रहे हैं दोस्तों आपको मिलेगा। क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा अड़सठ लाख तीस हज़ार आठ सौ सात इतने दोस्तों आपके जो टैबलेट हैं मिलने वाले हैं, जिनमें दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सी जगह आपको दिखा, अभी मैं भी आपको प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं कि आखिर ये बात सच है क्या अड़सठ लाख लोगों को ही मिलने वाले हैं। पूरा डिटेल में आपको अभी हम दिखा देंगे। तो चलिए दोस्तों आपको ले चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। और जो इसका दोस्तों नोटिफिकेशन है ये जल्द ही टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कराया जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो शासनादेश dot U P dot G O V dot in में ये जो संख्या है इसकी ये डालकर दोस्तों आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, या दोस्तों आप इस अनुभाग को भी फिल कर देंगे तो भी दोस्तों यहाँ पर ये आपका है डाउनलोड हो जाएगा आराम से। दोस्तों आप देख सकते हैं ये छः अक्टूबर को दिनांक यहाँ पर दिया गया है, छः अक्टूबर को दोस्तों ये जो है शासनादेश निकाला गया था। यहाँ पर दोस्तों ये किसको मिलने वाला है, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जी टू सी यानी गवर्नमेंट टू सिटीजन, और यहाँ पर बी टू जी यानी बिजनेस टू कस्टमर, मतलब इन लोगों को यहाँ पर जो सेवाएं प्रदान है प्रचलन में वृद्धि करने के लिए, ये सेवाएं जो देते हैं तो इनके प्रचलन में वृद्धि करने के लिए ये दोस्तों मिलने वाला है। अब दोस्तों इसी के संबंध में यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट्स दिए गए हैं। और दोस्तों मैं आपसे मैंने भी कहा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर जब ये प्रोवाइड कराया जाए वहाँ से आप देखिए कि वहाँ पर मतलब इस नोटिफिकेशन को पढ़िए, वहाँ से जब आप पढ़ लेंगे अच्छी तरह से तो दोस्तों आप लोगों को पता चल जाएगा, आप लोगों को कुछ किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं होगी कि सर में हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों चलिए आगे देख लेते हैं। आगे आप देख सकते हैं 2020 में उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत जो छात्रों की संख्या है उन्हें यहाँ पर मिलने वाला 2020 में जिन्होंने भी एडमिशन लिया था। और 2021 में तकनीकी शिक्षा के अंतर्गत जो डिग्री कोर्स कर रहे हैं तकनीकी शिक्षा के अंतर्गत, तो उनकी जो संख्या एक लाख पचानवे हज़ार दोस्तों यहाँ पर दी गई है। और दोस्तों यहाँ पर इसी तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं संख्याएँ दी गई हैं हर तरह की, तो आईटीआई की दी गई हैं विगत तीन वर्षों में कौशल प्रशिक्षण इसकी दी गई है तीन लाख। और 2021 में दोस्तों आईटीआई के अंतर्गत प्रशिक्षणरत छात्र की अनुमानित संख्या दी गई है। इसी तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं बीएससी, एमएससी और दोस्तों आगे आप देख सकते हैं M B B S, M D S, B T C, मतलब जो भी यहाँ पर कर रहे हैं, यहाँ पर कोई भी डिप्लोमा कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, स्टडी जिनकी कंटिन्यू है तो उन्हें मिलने वाला है। ये दोस्तों इनकी संख्या दे दी गई है, आखिर कितने लोगों को मिलने वाला है। और 2021 में जिन्होंने यहाँ पर पैरामेडिकल या नर्सिंग, नर्सिंग में जैसे जीएनएम या एएनएम के छात्र जो हैं उनकी संख्या यहाँ पर एक लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ अस्सी है। तो यहाँ पर दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं जो यहाँ पर दोस्तों स्किल वर्कर हैं, स्किल वर्कर मैंने अभी आपको बताया था जो सेवा मित्र पोर्टल से यहाँ पर अपना अप्लाई करेंगे तो उनकी संख्या आप देख सकते हैं। तो उनकी संख्या आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग एक लाख के करीब है। एक लाख लोगों को दोस्तों ये सेवा मित्र पोर्टल के अंतर्गत जो लोग करेंगे आवेदन उन्हें मिलने वाला है, जो स्किल वर्कर वगैरह हैं उन्हें। अब दोस्तों बात हो गई, आप देख सकते हैं मैंने अभी आपको पीछे बताया था अड़सठ लाख तीस हज़ार आठ सौ सैंतीस टोटल लोगों को मिलने वाला है ये। तो दोस्तों यहाँ पर आगे यहाँ पर दिया गया लाभार्थियों का चयन, मतलब किसे किसे यहाँ पर लाभान्वित होंगे, ये कौन कौन से लोग यहाँ पर इससे लाभान्वित होने वाले हैं, इसके बारे में कुछ डिटेल दिया गया है। आप लोग जब इसे पढ़ेंगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। और दोस्तों अभी यहाँ पर नीचे दिया गया है कि जो यहाँ पर जनपद स्तरीय समिति का गठन होगा तो समिति में कौन-कौन होंगे, तो जो जिला अधिकारी यानी डीएम साहब होंगे वो यहाँ पर अध्यक्ष होंगे। आगे मुख्य विकास अधिकारी संबंधित विभाग के जिला स्तरीय अधिकारी, जिला सूचना विज्ञान अधिकारी, वरिष्ठ कोषाधिकारी या कोषाधिकारी, इसके आगे जिला अधिकारी द्वारा नामित जो अपर जिलाधिकारी होंगे ये सदस्य सचिव होंगे और बाकी के जो थे ये सदस्य होंगे और जिलाधिकारी जी ये होंगे अध्यक्ष। दोस्तों इस तरह से आपकी ये जनपद स्तरीय जो कमेटी है उसका गठन हो जाएगा, मतलब इस समिति का गठन हो जाएगा और वहाँ पर दोस्तों आपके यहाँ पर इनका जो वितरण है वो हो जाएगा, इन्हीं समिति के द्वारा दोस्तों आपके यहाँ ये वितरण होगा। अब दोस्तों इसके बारे में अगर आपके मन में कोई भी डाउट बन रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों आपको जो है यहाँ पर बिल्कुल आसानी से एकदम सॉल्यूशन दे दिया जाएगा हर बात का। और दोस्तों अगर यहाँ से आपको रिप्लाई नहीं आ पाता है तो दोस्तों एक सिंपल सी बात है, आप हमारे इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर जाइए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और वहाँ पर मैसेज कीजिए, वहाँ पर आपको 101% वहाँ पर जो है रिप्लाई मिल जाएगा और आपके जितने भी डाउट है वहाँ पर आपको क्लियर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आप कॉल पर बात करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर दोस्तों मतलब जाइए, वहाँ से दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.